हेलो my YouTube family, कैसे हो आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो फ्रेंड्स, दो दिन से मेरे कोई भी ब्लॉग नहीं गए थे, थोड़ा सा क्या बताऊँ, तबीयत सही नहीं चल रही थी, इसलिए ब्लॉग नहीं आ पाए मेरे। पर आज हम कुछ इस रूम का चेंज कर रहे हैं, बेड वुड, ये सेटिंग एरिया थोड़ा सा, ये ड्रेसिंग टेबल वगैरह सब कुछ चेंज करेंगे आज। थोड़ा सा रूम का मेकओवर कर रहे हैं, ज़्यादा कुछ नहीं, थोड़ा बहुत, क्योंकि चेंज करो ना तो ज़्यादा अच्छा लगेगा। मतलब आप जब भी, हाँ, और जब हम चीज़ों को हटाते हैं ना तो वहाँ की एनर्जी भी अच्छी हो जाती है।
एक ही तरह से फील में रह रहे रूम में।
और ये मुझे किसी ने बताया था, कई साल से मैं ये चीज़ ट्राई भी कर रही हूँ। जब भी का, आ, आपका मन अच्छा ना हो, हेल्थ अच्छी नहीं हो, तो चीज़ों को इधर उधर करिए, थोड़ा सा चीज़ों को हिलाइए अपनी जगह से, तो अच्छा लगने लगता है, ये मेरा मानना है। तो चलो स्टार्ट करते हैं।
तो फ्रेंड्स सबसे पहले तो हम ये जो ड्रेसिंग टेबल है ना इसको हम साइड में कर देंगे इधर, और बेड को हम बिल्कुल आज चेंज कर देंगे, इसकी डायरेक्शन चेंज कर देंगे, क्योंकि काफ़ी टाइम से हम लोग देख रहे थे, नोटिस कर रहे थे कि जो मेरी, हाँ, मेरे जो हालचाल है वो बढ़िया नहीं चल रहे थे। तो हमने कहा चलो रूम में थोड़ा सा चेंज करते हैं, चीज़ों चीज़ों को इधर से उधर करते हैं। और अगर आपके साथ भी ऐसा हो रहा है ना तो ज़रूर ये चीज़ ज़रूर करना आप लोग।
फ्रेंड्स इस वाले पेड़ की हालत देख लीजिए यार, इतना ज़्यादा इसकी हालत ख़राब हो रही है, एक एक पत्ती गिर रही है। और मैं दिखाती हूँ आपको कितनी पत्ती झड़ गई है, देख सकते हैं ये इतनी ज़्यादा पत्ती निकल के गिर गई है इसकी। अब बताओ मैं क्या करूँ, इसको एसी में रख रखा है फिर भी।
तो बस इस प्लांट को मैं इनको हाथ नहीं लगाने दे रही थी, मैंने कहा मैं ही उठाती हूँ। और इतना बुरा लग रहा था, एक एक पत्ती इसकी निकल रही है ना, और मेरी जैसे मेरी जान निकल रही हो। और एक जो पेड़ था जो बरेली से लेके आई थी वो तो पूरा ख़राब ही हो गया, मतलब ये चलते ही नहीं है। ये जो पेड़ होते हैं ना ये ठंडी जगह के पेड़ हैं, इनको यहाँ चलते ही नहीं। एक साल तो ये चल गए, उस बार मैं लेकर आई एसी में रखा रहा, फिर निकाल दिया, बरसात का मौसम आया, ठंड का मौसम आया। पिछली साल इन्हीं दिनों में मैं लेकर आई थी इसको, खूब अच्छा ग्रो भी हो गया था, पर अब नहीं चल रहा है बिल्कुल भी, इसको इतनी गर्मी लग गई है। तो बस यहाँ पर ड्रेसिंग टेबल इधर खिसकाया, इसके बाद वहाँ पर झाड़ू लगाई। यहाँ पर भी पीछे पर ज़्यादा कचरा वगैरह कुछ भी नहीं निकला है। जैसे पहले जो बेड था ना हमारा, तो वो उठा हुआ था और उसके नीचे से इतना ज़्यादा मतलब कचरा निकलता था, बहुत गंदा होता था। और अब की ये क्या बिल्कुल ज़मीन से लगा हुआ है और बिल्कुल भी नीचे स्पेस नहीं है, तो बिल्कुल भी नीचे गंदा हुआ ही नहीं है, मतलब पीछे भी इतना ज़्यादा डस्ट नहीं निकली है। तो हमें आज ना बहुत सारे काम करने थे, जैसे डस्टिंग का तो काम करना ही था, साथ साथ में एसी की भी हवा ना थोड़ी सी कम आने लगी थी। हस्बैंड कई बार बोल चुके थे कि लाओ इस एसी को, एसी की जो है जाली वगैरह इसको साफ़ कर देता हूँ, तो मैंने मना कर देती कि गंदगी फैलेगी, ये होगा वो होगा। पर आज हस्बैंड ने कहा कि आज जब हम सफाई कर ही रहे हैं तो ये भी कर लेते हैं। और वाकई में यार हवा ठंडी आ ही नहीं रही थी, और जैसे ही इसकी जाली निकाली ना, डस्ट देख के हम लोग हैरान हो गए कि मतलब पूरी जाली पर बिछी हुई थी।
देखो दोस्तों डस्ट देखिए, इतनी डस्ट हो जाती है।
चलो।
हमको धोते हैं ना।
कैसे धोगे फिर?
पानी से साफ़।
तो अरे अरे झाड़ू ना करे।
सॉरी सॉरी
तो फ्रेंड्स इसकी जो जाली रहती है इसको कोई सर्फ और साबुन से किसी से साफ़ करने की ज़रूरत नहीं होती है, सिर्फ आप पानी से ही इसको साफ़ कर सकते हैं। और मैं आपको बताऊं, ये जब मैकेनिक आया था हमारा इसको साफ़ करने के, पिछले साल हमने बुलाया था, तो उस टाइम पर ये देखते रहे और इन्होंने उसी को देख के मतलब ये
हाँ। करते रहना चाहिए पता है।
एक सीज़न में कर देना चाहिए।
चीज़ें सीख ली थी। तो
अरे साफ है वो, मत निकालो, कुछ चीजें खराब हो जा, मेन तो जाली होती।
काम खत्म कर रहा हूँ।
तो फ्रेंड यहाँ पर आ, मैंने कहा लाओ एसी भी पूरा साफ़ कर लिया है हस्बैंड ने। फिर इसके बाद मैंने कहा यहाँ पर थोड़ा सा पोछा लगा देती हूँ क्योंकि बेड हटाया और देख सकते हैं सामने वाली दीवार कितनी ज़्यादा गंदी है। मन कर रहा था कि मतलब आज ही पेंट करवा लो, पर ऐसा नहीं होता है, सब पूरे घर में साथ में ही होगा, अपने रूम में ऐसे सेपरेट नहीं कर सकते हैं। तो बस यहाँ पर साइड में ये सारा सामान मैंने हटाया और फिर इसके बाद में यहाँ पर इन्होंने लगा दी ये ड्रेसिंग टेबल।
अरे बेड पे लेटे हुए देखेंगे अपन, गड़बड़ होती है नहीं बात तो तब जान दो ना क्या उससे हम ले रहे हैं, इससे हम कुछ कर थोड़ी ना रहे हैं।
ये ये दब जाएगा फिर।
वास्तु के हिसाब से खराब होता है, बेड पे हम लेटे हुए नहीं दिखना चाहिए कार्टून। बस ठीक है,
लो।
हाँ जाओ जाओ।
फिर फ्रेंड्स इसके बाद में इन्होंने टेबल इधर साइड में कर दी, टेबल नहीं सॉरी ड्रेसिंग टेबल, और इनको जाना है ड्यूटी। तो अब ये गए हैं नहाने वहाने के लिए, फिर अपना नाश्ता वास्ता करेंगे। जितना मतलब मुझे हेल्प चाहिए थी उतनी <laughs> मैंने ले ली इनसे, क्योंकि बेड मेरे से घिसकता नहीं। और अब जो काम है वो मैं अपने धीरे धीरे करती रहूँगी। तो मॉर्निंग में मेरा नहाना सारा कुछ हो गया था और इनका सुबह के टाइम ना एक्सरसाइज चलता है, तो उस टाइम आप इनको बिल्कुल भी डिस्टर्ब नहीं कर सकते, कुछ भी नहीं बोल सकते। अगर बोल दिया तो और ऊपर जैसे होता ना कि बर्रैया के छत्ते में हाथ डालना <laughs> वो काम हो जाएगा। इसलिए मतलब जब एक्सरसाइज कर रहे हैं, योगा कर रहे हैं, अपना जो भी मेडिटेशन करते हैं, उस टाइम बिल्कुल भी ना काम को बोलो और वैसे भी मत बात करो। तो उस टाइम तो मैं किसी चीज़ को बोलती ही नहीं हूँ। अपने मन से ही इन्होंने आज खुश होके, मैंने एक ही बार बोला कि ये चेंज करते हैं थोड़ा, खुद ही बोल दिया था तो फिर कर लिया। फिर इसके बाद यहाँ पर ये जो टेबल है वो यहाँ पर रख, रख लिए, जैसे मोबाइल रखने के लिए और रिमोट रखने के लिए।
ये हमने अपने हाथों साफ़ किए तो हमने देखा होगा गंदगी कितनी थी पहले इसमें, और अभी देख सकते हैं आप।
हाँ।
तो जस्ट नॉर्मल थिंग है, अगर आप एसी जो मैकेनिक को नहीं बुलाना चाहते हो तो घर में आप इतना एटलीस्ट कर सकते हैं।
हम्म। तो हर किसी को खोलना थोड़ी ना आता।
क्या नहीं तो यूट्यूब पे ऊपर सब पे जानकारी दे रखी है। आजकल यूट्यूब बहुत बढ़िया माध्यम है।
हाँ आज आज तुमने भी यूट्यूब पे देख।
बिल्कुल, मैं, मैं कोई साइंटिस्ट थोड़ी ना हूँ, तो मैंने देखा यूट्यूब पे तो एटलीस्ट इतना अपन घर पे बैठे कर सकते हैं, आपका पैसा ही बच जाएगा और आपका एसी भी खराब होने बच जाएगा।
हम्म। चलो ठीक है, लगाओ।
और thank you बोलने की जरूरत नहीं है।
<laughs> कोई thank you नहीं बोल रहा। हाँ।
तो साइड से खुलता है फिर।
अच्छा।
हाँ ये ना हर एसी अलग खुलता है।
हाँ अच्छा अलग अलग खुलते हैं।
हाँ सबका अलग कोई सामने से खुलता है साइड से खुलता है।
हाँ।
पकड़ना ठीक है।
हाँ।
इसको आप ऐसे यहाँ डालेंगे स्लॉट में।
अच्छा ऐसे ही लग जाता है।
हाँ स्लॉट में जाकर अंदर तो ये यहाँ से दबा के ये फिट हो गया।
अच्छा।
ये फिट हो गया है ना? ये सॉरी यहाँ फिट होता है यहाँ फिट हो गया।
हाँ।
चलो दूसरे वाले। ये भी यहाँ जाएगा अपने ऊपर तो साफ़ नहीं पता है?
हाँ।
तो थोड़ी गंदगी है थोड़ी थोड़ी। यहाँ जाके
मेन इतना साफ हो गया यही बहुत बढ़िया है।
दुकान बंद।
दुकान बंद।
तो हम चलते ड्यूटी अब।
हाँ जाओ। तो फ्रेंड मेरी जो हाउस आंटी थी, हाउस हेल्पर आंटी, तो वो भी आ गई थी। तो बस थोड़ा सा मैंने वहाँ पर घिस दिया था, जहाँ पर ज़्यादा कुछ काम होता है ना तो मैं साथ में लगती हूँ। तो वहाँ पर मैंने थोड़ा सा वो कूचा होता है बर्तन धोने का, वो अलग रख रखा है वॉश बेसिन उसके लिए। तो उससे थोड़ा सा मैंने रगड़ दिया था, क्योंकि इतने दिन से बैठ था तो वहाँ पर बच्चे चॉकलेट खाते हैं, गिरा देते हैं, तो चिपचिपा हो रहा था। और बस आंटी आके उस पर पोछा लगा लेंगे। और यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर मैंने सारे जो प्रेस के कपड़े आए हुए थे इनको भी मैंने इनकी अलमारी में सेट कर दिया। इनकी अलमारी एक दिन चल जाए ना वो भी बहुत बड़ी बात है, कपड़े उथल पुथल होते ही रहते हैं। फिर इसके बाद मैं नीचे आई, सबका नाश्ता हो गया था, सबने पराठा खाया था आज, और मेरी पराठा खाने की इच्छा नहीं हो रही थी तो मैंने अपने लिए और अपनी आंटी के लिए यहाँ पर चाय बनाई है। चाय और थोड़ा सा मैं यहाँ पर पोहा बना रही हूँ बिना प्याज वाला। तो थोड़ा सा राई डाल दिया, जीरा और सौंफ डाल दी, करी पत्ता और मूंगफली के दाने, ऐसे बनाती हूँ, बहुत अच्छा बनता है बिना प्याज वाला। प्याज को कौन काटे और फिर वो आँखों में भी इतना लगता है कि पूछो मत, और वैसे भी मुझे पसंद भी नहीं है <laughs> तो इसलिए मैं तो मेरा ऐसे ही सिंपल बनाती हूँ। आंटी को भी बड़ा पसंद आता है ऐसे ही। तो आंटी अभी नीचे पोछा लगा रही थी, तब तक चाय बन गई है, अभी बंद कर दी थी मैंने, उनको पानी वानी देती हूँ।
आंटी हम लोगों ने नाश्ता किया और यहाँ देख सकते हैं पापा जी आ गए थे। तो <laughs> पल्लू करने के चक्कर में देख सकते हैं पल्लू ही नहीं आ रहा था। तो बस यहाँ पर कढ़ी जो है आज मेरी मम्मी जी ने बनाई है मतलब सासू माँ ने बनाई है। कढ़ी उनके हाथ की बहुत अच्छी लगती है, सबको ही अच्छी लगती है, पर मुझे थोड़ी कम पसंद आती है क्योंकि मम्मी जी की जो ये कढ़ी होती है ना बहुत खट्टी होती है तो इसलिए मुझे नहीं इतनी अच्छी लगती। मैं ज़्यादा खट्टा नहीं खा पाती हूँ, मुझे कढ़ी वड़ी थोड़ी कम ही खट्टी अच्छी लगती है। और यहाँ पर एक साइड मैंने बना लिया था यहाँ पर दलिया, जो कि मम्मी जी बोली कि दलिया बना लो, पापा जी का भी आँख का ऑपरेशन हुआ है तो दलिया ज़्यादा मतलब वो खाते हैं, फिर सबके लिए भी हो जाएगा। और साथ में मैं यहाँ पर अभी बनाऊंगी रोटी। तो सुबह मैं जब नाश्ता वगैरह सब लोगों ने किया था ना, उस टाइम गैस को क्लीन नहीं कर पाई थी। और अगर मेरे से कोई कहे ऐसे चिप चिप में ही रोटी वगैरह बना लो तो वो मैं नहीं बना सकती। <laughs> तो पहले मैं अपनी जो गैस स्टोव है पूरा आ, काउंटर है इसको पूरा क्लीन कर लूँगी, उसके बाद ही मैं रोटी बनाऊंगी। आटा वगैरह मल, मल के मैंने रख लिया है। तो फ्रेंड्स आ जाइए आप लोग भी खाना खाने के लिए। तो बस यहाँ पर फटाफट से मैं यहाँ पर चपातियाँ बनाती हूँ। अब देखिए किचन प्लेटफॉर्म कितना ज़्यादा मतलब क्लीन लग रहा है। और वाकई में सब मतलब चीज़ें क्लीन होने के बाद में बर्तन सेट हो जाएं तो वो ही किचन आपका अच्छा लगने लगता है। नहीं तो मुझे पता है अगर सामान फैला हुआ हो ना, गंदा हो ना, तो ये लगता रहता है कि यार बड़ा छोटा है किचन, यार बड़ा पसारा फैला है, बड़ा गंदा है। और जैसे ही चीज़ें कर लो ना तो बड़ा साफ लगता है। तो बस यहाँ पर बेटा अपने दादू के लिए ले जा रहा है, बाबा के लिए आगे पानी वगैरह रख रहा है और मैं यहाँ पर उनके लिए खाना लगा रही हूँ। मम्मी जी अभी खाएंगी नहीं तो बस यहाँ पर कढ़ी निकाल देती हूँ और घी मैंने वापस से रोटियों में लगाया। पापा जी को घी बिल्कुल भी कम पसंद नहीं आता है, हमेशा रोटियों में बिल्कुल तल होना <laughs> चाहिए और दाल में भी अच्छे से डाल के वो लोग खाते हैं।
तो यहाँ पर ये ड्यूटी से आए और ये यहाँ पर बना रहे हैं छाछ, खट्टी मीठी छाछ। तो वो बना रहे हैं छाछ और पसीना देख सकते हैं, रोटी सेकते सेकते ही हालत खराब हो गई। आय हाय रे, जन्नत है यार। ओफो, बड़ा सुकून मिल रहा है। थोड़ी देर ठंडक ले लूं। तो फ्रेंड्स आ गई मैं तो रूम में, मैंने कहा मैं अभी खाना नहीं खाऊंगी, बहुत गर्मी लग रही है भैया। मैंने कहा थोड़ी देर से खाऊंगी खाना और छाछ बना लो तुम। मैंने कहा रेसिपी बाद में शेयर करूंगी। किचन में खड़ा ही नहीं हो मिल रहा था बिल्कुल। बाल भी खोलूं। सही में यार ऐसा लगता है कि एसी में रहो। देखो नायसा भी ये खा के गई है आम, और देखो ये ऐसे कर ऐसे करते हैं ये बच्चे। ऐसा लगता है कि एसी में रहो तो शिमला है, और एसी से निकलो बाहर तो ये लगता है किसी मतलब वो होती ना, क्या बोलते हैं उनको, जो बाहर जैसी वो जलती नहीं है आग ही, राजस्थान में आ गए वैसी गर्मी है। ओफो, अब मैं बाद में लेती हूँ ब्लॉग को, यहीं पर रोकती हूँ अभी थोड़ी देर।